hlo friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल Physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का हमने जो टॉपिक लिया है वो लिया है आपका chemistry का। chemistry में आपका टॉपिक है रिटार्ट विधि द्वारा फास्फोरस का निर्माण कैसे होता है, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक है, फास्फोरस के निर्माण की दो विधियां हैं, एक आपकी रिटार्ट विधि, दूसरी है आपकी विद्युत तापीय विधि। तो आज हम रिटार्ट विधि को समझेंगे। ठीक है, तो रिटार्ट विधि से फास्फोरस का निर्माण कैसे होता है तो उसके बारे में हम आपका स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। ठीक है, कि उसके भौतिक गुण क्या होते हैं, रासायनिक गुण क्या होते हैं, उपयोग क्या होते हैं और इसको कैसे बनाया जाता है। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आपकी रिटार्ट विधि द्वारा फास्फोरस का निर्माण। ये आपकी बहुत ही पुरानी विधि है। ठीक है, हड्डी की राख को, हड्डी की राख को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ, हड्डी की राख को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ एच टू एस ओ फोर के साथ मिलाकर गर्म करते हैं तो क्या बनता है आपका आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बनता है। हड्डी की राख को सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर के साथ मिलाकर जब हम गर्म करते हैं तो पहले आपका बनता है आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल। सबसे पहले बनता है आपका आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल। फिर क्या होता है, सी ए एस ओ फोर आपका जो कैल्शियम सल्फेट है, देख सकते हैं आप, हड्डी की राख है, हड्डी की राख का formula C A three P O four का whole twice plus three H two S O four. ठीक है, हड्डी की राख और सल्फ्यूरिक अम्ल को मिलाकर हमने क्या किया, गर्म किया तो क्या बना, कैल्शियम सल्फेट और आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बना है। ठीक है, तो आपका कैल्शियम सल्फेट क्या है, जल में अविलेय है, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, छानकर अलग कर देंगे। कैल्शियम सल्फेट को हम छानकर अलग कर देंगे तो आपका बचेगा क्या, आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बचेगा। ठीक है, हड्डी की राख और सल्फ्यूरिक अम्ल को जब मिक्स करके हमने गर्म किया तो आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बना। फिर इससे हम क्या करेंगे, C S O four calcium sulphate को हम छानकर अलग कर देंगे क्योंकि जल में घुला घुलेगा ही नहीं। फिर आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल को जो आपका बच गया है आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल एच थ्री पी ओ फोर, इसको गर्म करेंगे तो आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल किस में बदल जाएगा, जब इसको गर्म करेंगे तो मेटाफॉस्फोरिक अम्ल बनेगा। क्या बनेगा आपका, मेटाफॉस्फोरिक अम्ल बचेगा। फिर उस मेटाफॉस्फोरिक अम्ल को जब कोल, कोल गैस की उपस्थिति में गर्म करेंगे तो आपका फास्फोरस बनेगा। ये होती है इसके निर्माण की विधि, रिटार्ट विधि, जो सबसे पुरानी विधि है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे का प्रोसेस कि आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल से आगे का प्रोसेस कैसे स्टार्ट होता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इसकी विधि। अविलेय कैल्शियम सल्फेट को, क्योंकि ये जल में घुलनशील नहीं है, अविलेय जो कैल्शियम सल्फेट है आपका सी ए एस ओ फोर, ये जल में घुलनशील नहीं है, इसलिए इसको क्या करेंगे, आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल से इसको छान कर क्या कर देंगे, अलग कर देंगे। जब अलग कर देंगे तो बचेगा क्या आपका, मेटाफॉस्फोरिक अम्ल बनता है। ठीक है, एच थ्री पी ओ फोर ये आपका है आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल, तो बनेगा क्या, इसको से जब गर्म करेंगे तो मेटाफॉस्फोरिक अम्ल एच पी ओ थ्री आपका बन जाएगा। ठीक है, प्लस एच टू ओ जल आपका हो जाएगा बाहर। ये बना आपका मेटाफॉस्फोरिक अम्ल। फिर हम क्या करेंगे, मेटाफॉस्फोरिक अम्ल को जब गर्म करेंगे किसके साथ, कोक के साथ, जब इसको गर्म करेंगे मेटाफॉस्फोरिक अम्ल के साथ तो क्या बनेगा आपका, सफेद phosphorus P four plus ten C O plus two H two, जल बाहर हो जाएगा और आपका टेन सी ओ आपका निकल जाएगा और सफ़ेद फास्फोरस आपका बन जाएगा। तो देख सकते हैं आप, आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल से पहले बना मेटाफॉस्फोरिक अम्ल, फिर जब मेटाफॉस्फोरिक अम्ल के साथ को हमने कोल कोक के साथ गर्म किया तो आपका क्या बना, आपका सफ़ेद फास्फोरस बन चुका है, ठीक है, और जल हो गया आपका बाहर। तो ये बात हुई कि कैसे हम इसका निर्माण करते हैं और कैसे आपका फास्फोरस बनता है, ठीक है। पहले आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बना, फिर उससे मेटाफॉस्फोरिक अम्ल, फिर क्या बना आपका, फिर उसके बाद आपका सफ़ेद फास्फोरस का निर्माण हुआ है, ठीक है। तो इसके बाद हम देखेंगे, ये बात हुई इसकी विधि की कि कैसे बनता है आपका फास्फोरस। तो जानते हैं कि इसके भौतिक गुण क्या होते हैं फास्फोरस के। तो चलिए देखते हैं इसके भौतिक गुण यानी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, किस काम में आता है आपका सफ़ेद फास्फोरस। तो देख सकते हैं आप, ये इसके भौतिक गुण हैं। ये कैसा होता है फास्फोरस आपका, ये जल में अविलेय होता है। इसके भौतिक गुण निम्नलिखित हैं, ठीक है। ये जल में अविलेय होता है, मतलब कि ये जल में घुलनशील नहीं है। इसको अगर घोलेंगे पर ये नहीं घुलेगा, ठीक है। तो फास्फोरस कैसा, जल में अविलेय। दूसरा है, दूसरी बात कि ये बहुत नर्म होता है। फास्फोरस आपका कैसे होता है, एकदम नर्म होता है। कैसा, ये एक विषैला पदार्थ होता है। नर्म कैसा होता है, आपके मोमबत्ती के समान फास्फोरस नर्म होता है और एक विषैला पदार्थ होता है आपका फास्फोरस, ठीक है। और यह मोम जैसा आणविक ठोस है, जैसे मोम हल्की सी ठोस होती है ना, और मोम और जलाने पे कैसी होती है, पिघलती जाती है, ठीक है, वैसा ही होता है आपका फास्फोरस, जलाने में एकदम पिघलेगा और हल्का सा आणविक ठोस होता है, ठीक है। इसमें से गंध कैसी आती है, इसमें से लहसुन जैसी गंध आती है। इसकी गंध कैसी होती है, लहसुन जैसी गंध आपके फास्फोरस से आती है। ये पहली बात हुई, ये जल में अविलेय है। दूसरा, ये बहुत नर्म होता है और ये एक विषैला पदार्थ है, ये आणविक ठोस है और लहसुन जैसी गंध इसमें से आती है। तो।